बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बने चिकन chapli Kabab. तो जी जनाब बहुत ही मज़ेदार सी चटपटे चिकन chapli Kabab की रेसिपी आप लोगों से शेयर करूँगी। रेसिपी आप लोगों ने पूरी वॉच करनी है। आगे चल के मैं ये भी आप लोगों से शेयर करूँगी इसे फ्रीज कैसे कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने 700 ग्राम चिकन का कीमा ले लिया है, जो मोटा मोटा सा कुटा हुआ है, बहुत फाइन पिसा हुआ नहीं है ये। तो देखिए सारा का सारा एक बर्तन में डाल देंगे। इसी के साथ मैं शामिल करूँगी वन टीस्पून नमक। नमक डालने के बाद इसको एक से दो मिनट के लिए हाथ की मदद से अच्छी तरह मसलेंगे ताकि चिकन के अंदर तक अच्छे से नमक चला जाए। इससे बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा हमारे कबाबों में। तो देखिए कितने अच्छे से मैंने इसे मसल लिया है। अब इसमें कुछ और मसाले शामिल करेंगे। सबसे पहले जाएगा इसमें प्याज, जो कि दो मीडियम साइज़ के प्याज से रफली चॉप करके मैंने ऐड कर दी है। इसमें पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं निकाला है। चले गए। इसी के साथ मैं शामिल करूँगी दो लाल वाली मिर्चें थी मेरे पास, छोटी वाली, दो ही हरी वाली थी। साथ में थोड़ा सा एक मुट्ठी के करीब ब्रेकटा हरा धनिया था, ये मोटा मोटा सा चॉप करके ये ऐड कर देंगे। तो हाथ की मदद से मज़ीद दो तीन मिनट के लिए इसे अच्छी तरह मसलेंगे। जितना अच्छी तरह हम कीमे को मसलते जाएंगे उतने ही मज़े के टेस्टी हमारे कबाब बनेंगे। तो आप लोगों ने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो अब इसमें यहाँ पे मैं ऐड करूँगी तीन टेबल स्पून मैंने मकई का आटा ऐड कर दिया है। अब इसी के साथ मैं शामिल करूँगी रफली चॉपर के एक टमाटर था बड़े साइज़ का, ये शामिल कर दिया है। इसी के साथ मैं कुछ मसाले शामिल करूँगी जिसमें जाएगा सबसे पहले अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून, दो टेबल स्पून भर के डालूंगी मैं इसमें भुना कुटा धनिया, मोटा मोटा सा कुटा हुआ डालेंगे इसमें, इससे का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। साथ ही मैंने शामिल कर दिया वन टेबल स्पून अनारदाना मोटा मोटा सा कुटा, वन टीस्पून इसमें कुटी हुई लाल मिर्च जाएगी, हाफ टी स्पून डाली जाएगी इसमें काली मिर्च पिसी हुई, हाफ टी स्पून मैंने इसमें हल्दी डाल दी है, वन टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा ऐड कर दिया इसमें, वन टीस्पून के करीब मैंने इसमें बहुत अच्छे फ्लेवर के लिए चिकन पाउडर ऐड किया, दो टेबल स्पून भर के इसमें डालेंगे घी के, क्योंकि चिकन के कीमे में बिल्कुल भी फैट नहीं था तो इसलिए घी मैंने डाला है ताकि अच्छे सॉफ्ट रहें कबाब हमारे अंदर से। तो देखिए डालने के बाद अच्छी तरह हाथ की मदद से दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से इसे मसलेंगे ताकि अच्छे से ये सारी चीज़ें मिक्स हो जाएँ आपस में। तो देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे से दो तीन मिनट के लिए मैंने इसे मसल लिया है। अब इसे मसलने के बाद अच्छे से सेट करके रख देंगे कम से कम फ्रिज में एक घंटे के लिए ताकि अच्छे से इसमें टेस्ट आ जाए। तो चलिए ढक के रख देते हैं इसे। रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई किया करें, रेसिपी पसंद आए दोस्तों में फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। तो देखिए माशाल्लाह से एक घंटा हो चुका है, आप चेक करते हैं। अब इसके कबाब बनाना शुरू करती हूँ मैं। सबसे पहले मैंने मीडियम साइज़ का थोड़ा सा कीमा ले लिया, हाथ के ऊपर गोल करके पहले इसका ऐसे फैला के हथेली पे पतले पतले इसके इसके chapli Kabab तैयार कर लेंगे। बिल्कुल परफेक्ट शेप इसकी तो बिल्कुल भी नहीं होती है। इस तरह के चपटे चपटे से कबाब तैयार करेंगे हम। तो इसी स्टेज पे आके आप लोग इसे फ्रीज़ भी कर सकते हैं। ऐसे बना के एक के ऊपर एक पन्नी रख के किसी भी एयर टाइट बॉक्स में रख के एक से डेढ़ महीने के लिए आप फ्रीज़र में रख दें, अच्छे से ये फ्रीज़ रहेंगे। तो बना बना के देखिए तवे के ऊपर मैं रखती जा रही हूँ, थोड़ा सा तेल गर्म होने के लिए रख दिया था पहले से मैंने, तो इस तरह मैंने तवे के ऊपर डाल दिए हैं।
चार से पाँच मिनट के लिए इनको फ्राई करेंगे, दो तीन मिनट एक साइड से, दो से तीन मिनट एक साइड से। अब दो तीन मिनट हो गए, चेक करते हैं इसको। हल्के हाथ से इसकी साइड चेंज कर देंगे। देखिए बिल्कुल भी टूट नहीं रहे हैं, बहुत अच्छे से हमारे कबाब तैयार हो रहे हैं। तो इसी तरह मैं बना बना के डायरेक्ट तवे के ऊपर ही डालती जाऊँगी। बहुत देर तक नहीं हम इसे पकाएंगे ताकि अंदर से ड्राई ना हो जाए, बस चार पाँच मिनट के लिए। तो देखिए माशाल्लाह से कितने मज़ेदार से लाइट गोल्डन से इस पर कलर आ गया। बहुत ही मज़ेदार से हमारे chapli Kabab तैयार हो रहे हैं। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ, रायते के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत मज़ेदार से हमारे कबाब तैयार हो गए। तो चलिए इस साइड चेंज करके मैं इन्हें निकालना शुरू करूँगी। किसी किस्म का भी आप लोगों का सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकते हैं। तो देखें इस तरह कम ऑयल में कितने मज़ेदार से हमारे chapli Kabab तैयार हो गए हैं। प्लेट में मैं निकाल लेती हूँ इन्हें। तो सारे के सारे कबाब मैं इसी तरह तैयार कर लूँगी। तो देखिए माशाल्लाह बहुत मज़ेदार चटपटे से तैयार हो गए हैं। आप लोगों ने इसे ज़रूर ट्राई करना है। इसी के साथ मैं आप लोगों से ज़्यादा चाहूँगी, मिलेंगी इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।